सवाई माधोपूर जिले के काला गूड़ा के सीमीर में 12 सतंबर को चरवाहे पिंटु माली का शिकार करने वाले आदम खोर बाग T104 को चैनपूर के जंगलों में आखिरकार ट्रैंकुलाइस कर दिया गया है जैपूर, कोटा, सवाई माधोपूर और करोली की अलग-अलग टी में 7 दिन से इसकी तलाश कर रही थी टीम रेडियो कॉलर और जीपीएस ट्रैकर से उसे ट्रांकुलाइस करने का प्रयास कर रही थी लेकिन T104 उन्हें छकाता रहा रन्थमभौर नेशनल पार्क के CCS मनोज पराशर के अनुसार बाग को भीड में बने एक्स जोशर में छोड़ा जाएगा और ये बाग पिछले आठ महिने में तीन लोगों की जान ले जुगा था